तो अगर आप कमज़ोर छात्र हो तो आज की ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल ब्रह्मास्त्र साबित हो सकती है। अगर आप Hindi का हा नहीं जानते, English का ई तक नहीं जानते, तो भी आप बोर्ड एग्जाम में फेल नहीं होगे। इसकी 100% नहीं बल्कि 101% गारंटी है। दोस्तों अगर आप Class 12 के स्टूडेंट हैं और आपको 2025 में अपना बोर्ड एग्जाम देना है ना, तो आज की ये वीडियो आपके लिए ब्रह्मास्त्र साबित हो सकती है। दोस्तों आज की इस वीडियो से आपका 500 नंबर बिल्कुल पक्का होगा। सभी विषयों की तैयारी सिर्फ आज की इस एक वीडियो से आपकी होने वाली है। आज की इस वीडियो में Hindi की पूरी तैयारी, English की पूरी तैयारी, Physics, Chemistry, Biology, इन पांचों सब्जेक्ट की पूरी तैयारी, कुल विषयों में 100-100 नंबर आपका पक्का होगा। कुल मिलाकर ऑल सब्जेक्ट का आज की इस वीडियो में पूरा फुल सॉल्यूशन बताया जाएगा। हर विषय से 100-100 नंबर पक्का होकर कुल मिलाकर आपका जो पूर्णांक होता है 500 नंबर, वही आज की इस वीडियो में आपका पक्का होने वाला है। दोस्तों आज की इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी स्टूडेंट फेल नहीं हो सकता 2025 के बोर्ड एग्जाम में, इसकी 100% गारंटी है। दोस्तों आज की इस वीडियो से आपका 500 नंबर बिल्कुल पक्का होगा। ऐसी वीडियो पूरी यूट्यूब पर आपको Sakib Classes के अलावा नहीं मिलने वाले। पूरे यूट्यूब की बात कर रहा हूँ, पूरे यूट्यूब पर दोस्तों ऐसी वीडियो आपको हजारों देखने को मिल सकती हैं, लेकिन जो इस वीडियो में आपको बताया गया है ये और आपको किसी और वीडियो में नहीं बताया गया होगा। क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो को बहुत सारी रिसर्च करने के बाद मैं आपके लिए लेकर आया हूं। ऐसी वीडियो आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलने वाली। तो इस वीडियो को दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेना, बोर्ड एग्जाम के आप मास्टर बन जाओगे। चलिए आज की इस वीडियो को बिना समय गंवाते हुए हम शुरू से शुरू करते हैं। मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप Hindi में अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं, Hindi का हा नहीं जानते, तो आज आया हूं सिर्फ आपके लिए। दोस्तों अगर आपको Hindi में टॉप करना है तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देख लेना। Hindi की ऐसी वीडियो आज तक यूट्यूब पर आपको नहीं मिलने वाली। तो चलिए बिना समय गवाते हुए हम आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का।
दोस्तों आपके क्वेश्चन पेपर में कुल 14 प्रश्न आते हैं और उन 14 प्रश्न का सॉल्यूशन हम आज की इस वीडियो में बारीकी से समझाएंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपके क्वेश्चन पेपर में कुल 14 प्रश्न हैं, एक से शुरू है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल मिलाकर आपके पास 14 प्रश्न बनते हैं। इन 14 प्रश्न को शुरू से लेकर अंत तक पूरा सॉल्यूशन के साथ मैं आज की इस वीडियो में बताऊंगा। कोई हवा हवाई में बात नहीं होंगी, सब सबूत के साथ आपको प्रूफ के साथ बताया जाएगा। तो चलिए बिना समय गवाते हुए बाबू शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला प्रश्न आपके क्वेश्चन पेपर में होगा प्रश्नोत्तर संख्या 1 और 2 में आपसे बाबू बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे और उन बहुविकल्पीय प्रश्नों को मिलाकर 10 नंबर का प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। अब इसके लिए अगर 10 में 10 फोड़ना चाहते हो ना तो हमारी बातों को गौर से सुनना। देखिए आपको इसमें करना कुछ नहीं है, गद्यांश और पद्यांश को मिलाकर बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाते हैं। कुछ प्रश्न गद्यांश से होते हैं, कुछ प्रश्न पद्यांश से। 5 प्रश्न आपको गद्यांश से पूछा जाएगा और 5 प्रश्न बाबू किससे पूछा जाएगा, पद्यांश से। कुल मिलाकर 10 नंबर यहां से आपके आएंगे। अब इसमें करना क्या है, मेरी बातों को गौर से सुनना। देखिए डेली सिर्फ 3 आप प्रश्न बहुविकल्पीय तैयार करने की आदत बना लो। 10 नंबर बाबू एग्जामिनर का दादा भी आपसे छीन नहीं सकता, इसकी साकिब क्लासेस की गारंटी है। तो आपको करना क्या है, बहुविकल्पीय के लिए सिर्फ डेली 3 प्रश्न तैयार करना है। अभी आपके पास 4 महीने का समय बचा हुआ है, 4 3 112, ठीक है, 112 प्रश्न आपके 120 दिन, ठीक है, 120 दिन अभी आपके पास बचे हैं। अगर आप डेली 3 प्रश्नों को आप तैयार करोगे तो आपके 360 क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। अगर आप 360 क्वेश्चन तैयार कर लेते हो तो 10 में 10 लाने से बाबू मोदी दादा भी आपको नहीं रोक सकते। चलिए अब आपको लिए चलते हैं अगले प्रश्न पर, जो कि बहुत ही आसान है, एकदम हलवा है। देख लीजिए प्रश्नोत्तर संख्या 3, Hindi गद्यांश पर आधारित प्रश्न। यानी बाबू आपको इसी तरीके का गद्यांश दिया जाएगा। आप देख सकते हैं दिए गए गद्यांश पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब इसके लिए बाबू जो मैं आपको बता रहा हूं ना, सिर्फ यही आप पढ़कर चले जाइए, 100% गारंटी है। 10 में 10 लाने से कोनो भी एग्जामिनर नहीं रोक सकता। करना क्या है, देखिए शुरुआत के जो 3 सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है ना, देखिए राष्ट्र का स्वरूप सबसे ज़्यादा हर सेट में पूछा जाता है, जिसे लिखे हैं वासुदेव शरण अग्रवाल जी, बात समझ रहे हैं। और उसके बाद देखिए अशोक के फूल तैयार कर लीजिए, जिसके लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। और उसके बाद आप भाषा और आधुनिकता को तैयार कर लीजिए, जिसके लेखक हैं प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। मैं दोस्तों कसम खाकर कहता हूं कि इससे बाहर एक भी गद्यांश आपका नहीं आने वाला। इन्हीं 3 पार्ट से आपके गद्यांश आपको आपके पेपर में देखने को मिलेगा। किसी भी सेट को उठाकर देख लीजिए, किसी भी पेपर को उठाकर देख लीजिए, इन्हीं 3 चैप्टर से ज़्यादातर क्वेश्चन उठते हैं। अब देखिए दोस्तों 3 नंबर भी आपका क्लियर हो गया। अब आपको लिए चलते हैं प्रश्न संख्या 4 पर। दोस्तों प्रश्न संख्या 4 प्रश्न संख्या 3 का जोड़ुआ भाई है, ठीक है, बतिया समझ में आ रही ना। देखिए उसमें क्या करना था, आपको गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देना था और इसमें आपको पद्यांश पर आधारित प्रश्नों का उत्तर देना है। जैसे कुछ इस तरीके से देखिए, दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये इतना आपका बाबू पद्यांश है और इसके नीचे ये जो 5 क्वेश्चन है इनका उत्तर अगर आप अच्छे से दे दोगे तो 5 गुणे 10 2 10 नंबर आपके बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। अब इसके लिए बाबू आपको तैयार का करना है, ये देख लो, देखिए ठीक है। देखिए महत्वपूर्ण पद्यांश, अगर आप ये 3 पद्यांश तैयार कर लेते हो जो मैं आपको बता रहा हूं, तो इससे बाहर एक भी आपके पेपर में नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले आप तैयार कर लीजिए पवन दूतिका वाला, जिसके लेखक हैं हरिओज जी, और आप तैयार कर लीजिए कैकेयी का अनुताप, जिसके लेखक हैं मैथिली शरण गुप्त जी, और आप तैयार कर लीजिए श्रद्धा और मनु वाला चैप्टर, जिसके लेखक हैं जयशंकर प्रसाद जी। ये 3 बाबू अगर आप खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेते हो ना, तो आपका एक भी नंबर नहीं करने वाला। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो ताकि कमेंट ही ना करना पड़े कि सर पीडीएफ भेज दो, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, सबसे पहले गद्यांश का, उसके बाद ले लो पद्यांश का। चलिए अब आपको लिए चलते हैं प्रश्न संख्या 5 पर, जो कि बाबू एकदम आसान है, एकदम हलवा है, ठीक है। देखिए इसमें क्या है बाबू, सबसे चहेता प्रश्न जो बच्चों को बहुत ही आसानी से समझ में आ जाता है, लेखक का साहित्यिक परिचय, जिसे आप लोग जीवन परिचय बोलते हो, ठीक है। अब देखो प्रश्न संख्या 5 का में पूछा जाएगा लेखक का साहित्यिक परिचय, और प्रश्न संख्या 5 खा में पूछा जाएगा कवि का साहित्यिक परिचय। आप क्वेश्चन पेपर 1 देख लो, इना कहना कि सर जी झूठ बता रहे हैं, ठीक है। देखिए प्रश्न संख्या 5 का में आपसे लेखक का साहित्यिक परिचय पूछा जाएगा और प्रश्न संख्या 5 खा में आपसे पूछा जाएगा कवि का साहित्यिक परिचय। तो आप इसके लिए जो मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ यही 5 आप तैयार करके जाओ ना बाबू, मैं आपकी गारंटी के साथ आपसे कह सकता हूं कि इससे बाहर बबुआ एको नहीं आएगा। मेरी बातों को गौर से आप समझिए, मेरे ऊपर विश्वास कीजिए, इससे बाहर एक भी नहीं आएगा। मैं ये वीडियो ऐसे नहीं बता रहा हूं, बहुत सारे मॉडल पेपर, बहुत सारे प्रीवियस ईयर पेपर और बहुत पिछले सालों के कई सालों के क्वेश्चन पेपर को खंगालने के बाद, पूरा शुरू से लेकर अंत तक पढ़ने के बाद ना, तब आपके सामने ये वीडियो ला रहा हूं कि कौन कौन सी चीज़ें आपको 2025 के लिए तैयार करनी है, ठीक है। तो आप साहित्यिक परिचय में तैयार कर लो वासुदेव शरण अग्रवाल का, लेखक का, ठीक है, लेखक का साहित्यिक परिचय। वासुदेव शरण अग्रवाल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर साल में आपको छपा हुआ मिलता रहता है, ठीक है। और देखिए अगर वासुदेव शरण अग्रवाल का नहीं आया तब क्या करेंगे सर? जुआड़ है ना, काहे घबराते हो? तो आप एक और तैयार कर लो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। अगर वासुदेव शरण अग्रवाल का नहीं आवा ना तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जरूर आएगा, इसकी 100% नहीं बल्कि 1000% गारंटी है, ठीक है। और देखिए आप लेखक के साहित्यिक परिचय में तैयार कर लो, 5 नंबर लेखक में मिलता है और 5 नंबर कवि के साहित्यिक परिचय में मिलता है, तो जीवन परिचय से कुल मिलाकर आपके 10 नंबर मिलेंगे। अगर 10 नंबर फोड़ना चाहते हो ना तो यही 5 तैयार कर लो, ठीक है। आप देखो ले कवि में आप तैयार कर लेना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध, हर सेट में ससुरा छपा हुआ मिलता है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कृतियां लिखो, ठीक है। आप देखिए इसमें आपको लिख देना, सबसे पहले याद कर लेना है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध, उसके बाद आप तैयार कर लेना मैथिली शरण गुप्त, उसके बाद आप तैयार कर लेना जयशंकर प्रसाद। ये 5 मैं आपको बता रहा हूँ, देख लेना आपके क्वेश्चन पेपर में 4 इसमें से जरूर आपको देखने को मिलेंगे और 2 ही आपको लिखना रहेगा, ऐसा नहीं चारों लिखना रहेगा, सिर्फ 2 लिखना रहेगा। वासुदेव शरण अग्रवाल का नहीं मिला तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जरूर मिलेगा। और इसमें से इन तीनों में से कोई एक ना एक आपकी सेट में, आपके क्वेश्चन पेपर में बाबू जरूर देखने को मिलेगा, इसकी गारंटी है, ठीक है। अब आगे लिए चलते हैं आपको प्रश्न संख्या 6 पर, जो कि एकदम बच्चों का खेल है बाबू। सिर्फ कहानी एक ठो लिखना होता है, जिसके लिए सिर्फ आपको, जिसके आपको 6 नंबर दे दिए जाते हैं। क्या करना है, सिर्फ एक ठो कहानी लिखना है। अब कहानी में आप तैयार कर लेना पंचलाइट, जो कि बाबू हर साल आपको देखने को मिलती है किसी भी। अब देखिए यही क्वेश्चन पेपर उठा लो जो हमारे लगा है, ठीक है। मैं आपको दिखाई देता हूं कि इसमें कहाँ पूछा गया, ठीक है। देखिए पंचलाइट भी आया और बहादुरों आया, ठीक है। तो अगर आप पंचलाइट और बहादुर दोनों तैयार कर लेते हो तो 6 नंबर कौनो ससुर आपसे छीन नहीं सकता, ये हमारी गारंटी है बाबू, ठीक है। तो छठवां प्रश्न भी आपका क्लियर हो गया। अब इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो और ये जीवन परिचय वाला भी स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। सबसे पहले इनका ले लो, ये जो महापुरुष लोग हैं सबसे पहले इनका स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद ये पंचलाइट और बहादुर का स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना बाबू, ठीक है। अब आपके लिए चलते हैं भैया प्रश्न संख्या 7 पर। प्रश्न संख्या 7 में आपसे पूछा जाएगा अपने जिले का खंडकाव्य का सारांश लिखिए, यानी कई जिले आपको दिए गए होंगे, उनमें से सिर्फ आपको उसी का लिखना होगा जो आपके जिले में पढ़ाया जाता हो। बात समझ में आ रही है ना? आप देखिए जैसे यहाँ पर क्वेश्चन पेपर में देख लो एक बार, ठीक है। स्वपठित खंडकाव्य के आधार पर किसी एक खंड के एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। अधिकतम शब्द सीमा 80 शब्द है, यानी 80 शब्द से ज़्यादा लिखोगे ना तो बहुत ही मार खाओगे, बात समझ रहे हो, ठीक है। नंबर वो काट ले हैं एग्जामिनर साहब, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या है दिया गया है, त्यागपति खंडकाव्य के कथावस्तु संक्षेप में लिखिए। त्यागपति खंडकाव्य के आधार पर हर्षवर्धन का नामांकित चरित्रांकन कीजिए, ठीक है। इसमें क्या करना है, हर्षवर्धन का चरित्र चित्रण लिखना है और त्यागपति खंडकाव्य की कथावस्तु यानी इसका सारांश लिखना है बाबू। तो बात समझ रहे हो, त्यागपति अगर आप तैयार करे रहोगे तो चाहे आप सारांश लिख लो या फिर जो इसका नायक है हर्षवर्धन उसका चरित्र चित्रण लिख दो, तो बहुत ही आसान है, एकदम हलवा है। बस हमारी बातों को गौर से समझना, एकदम Hindi बाबू आपके लिए एकदम बाएं हाथ का खेल हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए उसके बाद खा में इसी तरीके के सारे खंडकाव्य आपको दिए गए हैं। अब इन खंडकाव्य में बाबू, ठीक है, इतने सारे खंडकाव्य आपको देखने को मिलेंगे और इसी में है रश्मि रथी, ठीक है। देखिए श्रवण कुमार आता है, रश्मि रथी आता है, मुक्त यज्ञ आता है, त्यागपति आता है, आलोक वृत्त आता है, सत्य की जीत आता है। तो जो भी प्रश्न आपको, जो भी इसमें से खंडकाव्य आपके स्कूल में पढ़ाया गया हो उसी को आप याद करके बाबू लिख देना, छाप कर चले आना। 5 नंबर कोई भी एग्जामिनर नहीं काट सकता। अब बहुत बच्चों के दिमागों में कंफ्यूजन रहता है कि हमारे जिलवा में कौन खंड काव्य आई, हमको कौन सा लिखना है, तो कमेंट कर देना बाबू, हम आपको सर्च करके बता देंगे कि आपके ज़िले में कौन सा खंड काव्य लगेगा। तो आप इनमें से जो आपके स्कूल में पढ़ाया गया हो उसे बिल्कुल रट डालिए, एकदम दिमागवा में खोपड़िया में बैठा लीजिए, ठीक है। अब देखिए प्रश्न संख्या 7 भी क्लियर हो गया कि इसमें खंडकाव्य याद करना है। अब प्रश्न संख्या बाबू 8 पर लेके चलते हैं आपको, ठीक है। देखिए इसमें क्या करना होता है, संस्कृत का गद्यांश आपको दिया होता है, उसका सिर्फ आपको अनुवाद और संदर्भ लिखना होता है, प्रसंग लिखना नहीं होता। और बहुत हलवा है क्योंकि इसमें संदर्भ में खाली पठवे के नाम लिखना होता है, लेखकों का कोनो रहीबे नहीं करते ससुरे, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करना है आपको, जैसे देख लीजिए प्रश्न संख्या 8 है संस्कृत वाला, ठीक है। यहाँ से पार्ट सेकंड आपका यानी खंड खा शुरू हो ही जाता है, और यहाँ तक क्या था, खंड का था। बतिया समझ में आ रही है ना। अब देखो बाबू, ठीक है, खंड खा में आपको सबसे पहले संस्कृत गद्यांश दिया जाएगा प्रश्न संख्या 8 में, यानी ये जो गद्यांश है बाबू इसको एकदम अच्छे तरीके से पढ़ लो और इसका Hindi में अनुवाद कर दो और इसका आप संदर्भ लिख देना है कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक Hindi के संस्कृत खंड से जिस चैप्टर से लिया गया है उस चैप्टर का आपको नाम लिख देना है। अब इसको पहचानना कैसे, जैसे देख लीजिए यहाँ पर संस्कृत भाषा का बार बार उल्लेख मिलता है, तो इस एक यहाँ से लिया गया है संस्कृत भाषा महत्वम से, ठीक है। तो इसके लिए बाबू संस्कृत गद्यांश के लिए आपको कौन सा चैप्टर तैयार करना है मैं बता रहा हूँ ना, काहे घबराते हो। देख लो संस्कृत भाषा महत्वम हर बार इससे गद्यांश आपके संस्कृत के गद्यांश पेपर में उठाए जाते हैं, तो आप इसको बाबू एकदम अच्छे तरीके से पढ़ लो, रट डालो, दिमागवा में बैठाए लो। और देखो उसके बाद पूछा जाता है बबुआ महामना मालवीय, महामना मालवीय वाला भी चैप्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर साल पूछा जाता है। तो आपको इसमें संदर्भ तो एकदम आसान है, काली पाठ का नाम लिखना है और लेखक का नाम आप सोचना नहीं पड़ेगा कि इस ससुरा जयशंकर प्रसाद हैं कि महादेवी वर्मा है या फिर वासुदेव शरण अग्रवाल है, इसी में सब पिटा जाता है ससुरा। लिखेगा जैसे रहेगा ना, रहेगा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के चैप्टर से लिख देगा ससुरा वासुदेव शरण अग्रवाल का, तो एग्जामिनर जो है उसका दिमागवा पूरा चकरिया जाता है। जहां पर 2 नंबर देना होता ना वहां पर आधा नंबर नहीं देता ससुरा। अब देख लो तो संस्कृत गद्यांश भी क्लियर हो गया, संस्कृत भाषा महत्व आपको तैयार कर लेना है और महामना मालवीय तैयार कर लेना है, एकदम क्लियर है। आप देखिए इसमें संस्कृत देखिए प्रश्न संख्या 8 खा में आपसे संस्कृत गद्यांश का श्लोक पूछा जाएगा, यानी एक श्लोक दिया जाएगा, एक कविता दी जाएगी, उस कविता का आपको Hindi में अनुवाद करना होगा। द्वितीय लाइन की कविता होती है, क्या इसमें दिमाग उमाग थोड़ी ना लगाना, बस थोड़ा सा पढ़ना है। देखिए जल बिंदु निपोतन क्रमशः पूरिता घटा सा हेतु सर्व विद्यानम धमनसन धनसचा, ठीक है, बहुत ही आसान है, ठीक है, बस इसको थोड़ा सा पढ़ना है। अब इसमें मैं आपको बता देता हूं बाबू कि कौन सा श्लोक तैयार करके जाना है। देखिए सुभाषी रत्नानी एक चैप्टर है आपके संस्कृतियां ना, इसमें सारे श्लोक भरे पड़े हैं। अब इसी श्लोक से एग्जामिनर लोग पेपर बनाते हैं, तो इसके सारे श्लोक अगर आप तैयार करे रहेंगे ना तो 7 नंबर बाबू आपका कहीं भाग नहीं पाएगा, उसे आप एकदम अच्छे से पकड़ पाओगे। बात समझ में आ रही है ना? आप देखिए, और अगर आपको टाइम मिले तो जातक कथा भी तैयार कर लेना। 7 नंबर तब तो कहीं नहीं गया, 7 नंबर यहाँ से, 7 नंबर यहाँ से, टोटल 14 नंबर मिल रहे हैं संस्कृतिया से। सिर्फ करना कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा पढ़ने की जरूरत है बाबू, बात समझ रहे? तो प्रश्न संख्या 8 भी क्लियर हो गया। अब लिए चलते हैं बाबू आपको मुहावरा पर, ठीक है। मुहावरा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 2 नंबर में पूछा जाता है, करना कुछ नहीं रहता, पढ़ने में भी मज़ा आता है। जैसे दाल में कुछ काला होना, यहाँ पर दाला लिख उठा है बाबू, गलती होगी माफ कर देना बाबू, ठीक है। देखिए यहाँ पर दाला में काला होना, तो यहाँ पर रहेगा दाल में काला होना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ये जो मैं मुहावरे बता रहा हूँ, सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो बाबू, ठीक है, और ये खंडकाप का ले लो। खंडकाप को लेने की जरूरत नहीं है, जो आपके ज़िले में लगे वही आपको याद करना है। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए हो गया। अब देखिए मुहावरा आपको बताते हैं। सबसे पहले देखिए दाल में काला होना यानी कुछ गड़बड़ होना। गांव में सुने होंगे जब कुछ गड़बड़ किसी को दिखती है ना तो कहते हैं दाल में लगता है कुछ काला है। और उल्टी गंगा बहना, ठीक है, जैसे कोई आदमी अगर उस दिन कोई काम को नहीं करेगा, जैसे मान लीजिए, ठीक है, कोई आदमी 7 दिन में एक बार नहाता है, अब वो ससुरा रोजे नहा रहा है तो कहेंगे उल्टी गंगा बह रही है, ठीक है। इस तरीके के मुहावरे होते हैं। और उल्लू सीधा करना, कोई आएगा अपना मतलब निकालेगा तो कहेंगे अपना उल्लू ससुरा सीधा कर रहा है, ठीक है। और देखिए ईद का चांद होना, ईद का चाँद होना यानी बहुत समय बाद मिलना। अगर कोई आदमी किसी को गांव में जाते हुए देखेगा, कहेगा तू तो भैया ईद का चाँद हो ही गए हो, कभी दिखते नहीं हो। तो इस तरीके के मुहावरे होते हैं, बहुत ही आसान होते हैं। पापड़ बेलना यानी बहुत समस्या झेलना, और ऊंट के मुंह में जीरा यानी बहुत ही कम मात्रा में, ठीक है। तो ये सारे मुहावरे आप अगर तैयार करके जाते हो तो इसमें से 100% चांसेस है कि आपके क्वेश्चन पेपर में मिलेंगे। टका सा जवाब दे देना यानी साफ इनकार कर देना। अब पापड़ बेलना, पापड़ बेलना दो बार लिखा, चलिए दो बार पढ़ लेंगे तो दिमाग में जल्दी घुसेगा, ठीक है। पापड़ बेलना, तलवार की धार पर चलना यानी कठिनाइयों का सामना करना। नमक मिर्च लगाना यानी अपने तरफ से कुछ बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना, किस क्या कहते हैं, नमक मिर्च लगाना। तो आप इन मुहावरों का आप स्क्रीनशॉट ले लो। 9 तक प्रश्न आपका क्लियर हो गया बाबू। अब आपको लिए चलते हैं प्रश्न संख्या 10 पर। अपठित गद्यांश इसमें बाबू आपको एक दिया जाएगा जिसके लिए 5 नंबर और मुहावरा का सिर्फ 2 नंबर मिलेगा, ठीक है। अब देखिए अपठित गद्यांश कुछ नहीं करना होता, 5 नंबर समझ लो बिल्कुल फ्री में मिल रहे हैं, तो काहे छोड़ते हो, पकड़ लो जल्दी से, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। देखिए एक आपको कुछ इस तरीके से गद्यांश दिया जाएगा। सबसे पहले क्या करना है, इस पैराग्राफ को खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। उसके बाद इसके नीचे कुछ क्वेश्चन 3 ठू हैं और इन क्वेश्चनवा का बाबू उत्तरवा कहाँ पर मिली, इन्हीं गद्यांश में मिलेगा। तो आपको करना कुछ नहीं है, सबसे पहले इस गद्यांश को खूब अच्छे से पढ़ लेना है, फिर देखना है कि इसके क्वेश्चन में क्या कह रहा है, फिर क्वेश्चन को इसमें ढूंढना है। बहुत ही आसान है, 5 नंबर समझ लो फ्री में मिल रहा है अपठित गद्यांश में। ना तो ससुरा कहियो पढ़ना है ना तो कहियो लिखना है, 5 नंबर फ्री में मिल रहा है, केवल पेपरवा में 4-6 लाइन लिख देना है। और इसके लिए आप करेंगे क्या, इसके भरोसे मत रहना कि पढ़ना लिखना कुछ नहीं है। आप कोनो जीनियस थोड़ी ना हो कि पेपर में जाके छाप दोगे। इसके लिए करना क्या है बाबू, हमारी बातों को गौर से सुनना। आपके क्वेश्चन पेपर में पुराने पेपर को उठाइए या फिर किताब में ही क्वेश्चन पेपर दिया होता है, उन पर आप बार बार प्रैक्टिस करिए। 5 नंबर बाबू आपके कहीं नहीं गए, सिर्फ आप ठीक है डेली एक पैराग्राफ को सिर्फ आप देख लो। सबसे पहले उस मेरी बातों को गौर से सुनना, ये कोई भी एग्जामिनर कोई भी टीचर आपको नहीं बताएगा जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए सबसे पहले डेली आपको क्या करना है, जैसे इस पैराग्राफ ना, ये पैराग्राफ, इस पैराग्राफ को पढ़ लेना है बिल्कुल अस्तिल से आराम से, ठीक है। फिर क्या करना है, इसके क्वेश्चन को पढ़ लेना है, फिर इसके क्वेश्चन को देखना है कि इसमें मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। बस थोड़ा सा काम करना है। पेपर में आपको 5 नंबर लाने से कौनो ससुरा एग्जामिनर नहीं रोक सकता।
अब आपको लिए चलते हैं प्रश्न संख्या 11 में, जो कि खिचड़ी वाला है, ठीक है बाबू। प्रश्न संख्या 11 में 8 नंबर का प्रश्न रहेगा। इसमें कई सारे प्रश्न दिए रहेंगे, कुल मिलाकर खिचड़ी है बीरबल की, ठीक है। देखिए सबसे पहले शब्द युग्म में 2 नंबर का पूछा जाएगा। अब शब्द युग्म कैसे रहेंगे ये मैं आपको बताता हूँ। शब्द युग्म जैसे ये देख लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इससे बाबू आपके 2 नंबर आसानी से मिल जाएंगे। अंबुज अंबुद हर साल ससुरा हर सेट में इस शब्द आपको मिलता है। और पथ और पंथ तैयार कर लेना, अनल तैयार कर लेना और अनिल तैयार कर लेना, श्रवण और श्रमण तैयार कर लेना, पुरुष और परुष तैयार कर लेना। हर सेट में ये आपको बाबू देखने को मिलता है। और वसन व्यसन भी देखने को मिलता है, मेघ और मेत। ये जो शब्द युग्म मैं बता रहा हूँ ये आपको हर सेट में देखने को मिलेंगे। तो टुकुर टुकुर का लग रहे हो, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो, अगला प्रश्न देखा जाए, ठीक है। अब देखो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना, छोटा सा है, कोनो दिक्कत नहीं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब चलिए आपको बताता हूँ एक शब्दों के लिए दो शब्द, यानी अनेक शब्दों के लिए एक शब्दों के लिए दो शब्द, ठीक है। एक शब्दों के दो अर्थ आपको कह सकते हैं। जैसे कनक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको तैयार करके जाना है, हर सेट में पूछा जाता है। पतंग भी पूछा जाता है, कर, अंबर, अली, पट, विधि, नाग आदि। ये जो शब्द युग्म में ये जो एक शब्दों के दो अर्थ वाले शब्द आपको बता रहा हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको तैयार करके जाना बाबू। किसी भी सेट को उठाकर देख लो, ये शब्द अगर ना मिले ना तो इस वीडियो को मत देखना, इस वीडियो को छोड़ देना और डिसलाइक करके भाग जाना, ठीक है। अब देखिए, अब आपको लिए चलते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। दोस्तों अब आपको बताता हूं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, बहुत ही आसान है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो बाबू, कहाँ जाते हो, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आप देखो बताता हूं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। देखिए, जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं? जिज्ञासु। और जिसका कोई मूल्य ना हो उसे अमूल्य कहते हैं, और जो कभी ना मरे उसे अमर कहते हैं। ये होते हैं बाबू अनेक शब्दों के लिए एक शब्द वाले वाक्य। बात समझ रहे हैं? ये अनेक शब्द हैं, यानी एक से ज़्यादा शब्द हैं, इनको एक शब्द में आपको लिखना है। इसको क्या कहेंगे? जिज्ञासु।
जिज्ञासु को अगर ज़्यादा शब्दों में लिखना हो तो लिखेंगे जानने की इच्छा रखने वाला। आप देखो जिसे कोई जीत ही ना सके उसे अजीत लिखेंगे बाबू। और जो आंखों के सामने हो नेत्र सम्मुख लिखेंगे। और जिसकी कल्पना ना की जा सके अकल्पनीय कहेंगे। और तपस्या करने वालों को क्या कहेंगे? तपस्वी कहेंगे। तो ये कुछ ऐसे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द थे जो हर साल आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं। इन्हीं को आप तैयार करके जाना, देख लेना आपके क्वेश्चन पेपर में जरूर देखने को मिलेंगे, इसकी 100% गारंटी है। तो आप जल्दी से बाबू इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब आपको लिए चलते हैं। देखिए अभी एक और शब्द है वाक्यों को शुद्ध करके लिखना, यानी अशुद्ध वाक्य आपको दिए रहेंगे। अशुद्ध वाक्य कैसे रहेंगे? जो पढ़ने में बहुत अड़बंग लगेंगे, ठीक है। जैसे देख लो बाबू, यहाँ पर लिखा है अध्यापक पढ़ा रही है, अध्यापक पढ़ाता है कि पढ़ाती है, यही आप समझ लो। ये ससुरा अशुद्ध है, इसको शुद्ध करके आप लोग को लिखना रहेगा अध्यापक पढ़ा रहा है, ठीक है। बच्चे मैदान में खेल रहा है, ये भी गलत है, इसको लिखना होगा बच्चे मैदान में खेल रहेंगे। तो कुछ इस तरीके से अशुद्ध वाक्य बाबू आपके पूछे जाते हैं। 2 नंबर में है, ये सब एकदम हलवा वाले प्रश्न है, पर थोड़ा सा आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बच्चे लोग क्या करते हैं ना, घबरा जाते हैं, कहते हैं कि व्याकरण में ससुरा शब्द युग्म पूछा जाएगा, एक शब्दों के लिए एक दो शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वाक्यों को शुद्ध करने लिखना बड़ी परेशानी है। बहुत ही आसान होता है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना की जरूरत रहती है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आप लिए। अब आपको लिए चलते हैं रस, छंद, अलंकार, यानी बाबू प्रश्न संख्या 12 पर आ गए, जो कि बहुत ही अच्छा वाला प्रश्न है। रस, छंद और अलंकार 6 नंबर में आपको मिलता है। 2 नंबर रस के, 2 नंबर छंद के और 2 नंबर अलंकार के, ठीक है। देखिए रस, छंद, अलंकार में क्या तैयार करना है मैं आपको बताता हूँ, घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। देखिए रस में आप तैयार कर लेना वीर रस, हास्य रस और करुण रस। ये रस आप तैयार करके अगर जाओगे ना बाबू तो 2 नंबर आपका कहीं नहीं गया। और दोहा छंद में आप तैयार कर लेना दोहा और चौपाई, 2 नंबर बाबू आपका कहीं नहीं गया। और अलंकार में अनुप्रास तैयार कर लेना, उत्प्रेक्षा अलंकार तैयार कर लेना और रूपक अलंकार तैयार कर लेना। कौनो भी सेट को उठाई के देख लो, कौनो भी मॉडल पेपर को उठाई के देख लो, वीर रस, हास्य रस, करुण रस, दोहा, चौपाई, अनुप्रास अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, रूपक अलंकार, इनमें से 90% आपको देखने को मिलेंगे। तो आप यही तैयार करके जाइए, 6 नंबर आपका कहीं नहीं जाएगा, मेरे भरोसे आप छोड़ दीजिए। तो आपका 6 नंबर क्लियर हो गया। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब आपको लिए चलते हैं बाबू प्रश्न संख्या 13 पर। प्रश्न संख्या 13 में आपको पत्र लेखन दिया जाएगा, जो कि बाबू आएगा आपका, जो कि आएगा बाबू आपका 6 नंबर में, ठीक है। तो इसमें करना क्या है मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही आसान है। आप इनमें देख लीजिए, हर साल आपके इसमें पत्र लेखन पूछे जाते हैं। सबसे पहला पत्र जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अपने गांव की सफाई हेतु नगर निगम को प्रार्थना पत्र लिखिए। बहुत ही वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अपने गांव की सफाई हेतु नगर निगम को प्रार्थना पत्र लिखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। और देखिए दूसरा वेरी इंपॉर्टेंट है, छात्रवृत्ति हेतु खाता खुलवाने के लिए शाखा प्रबंधक को पत्र लिखिए। और देखिए पूछा जाता है कुटीर उद्योग खोलने के लिए शाखा प्रबंधक को पत्र लिखिए। इसमें करना क्या है मैं आपको बता देता हूं। देखिए अगर आपके गांव में बहुत ज़्यादा गंदगी है, अब उसकी साफ सफाई करवाना है तो अपने थोड़ी ना करेंगे, कोई विभाग कोई कर्मचारी वाला आएगा वो करेगा, तो सफाई कर्मी वाला, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन देना होगा, तब वहाँ पर से अधिकारी भेजेगा कर्मचारी को, तब आएगा, तब साफ सफाई करेगा, ठीक है। तो जब तक आप एप्लीकेशन नहीं दोगे आपके गांव में सफाई नहीं होगी। तो यही बताना होता है कि हमारे गांव में बहुत ज़्यादा कूड़ा करकट है, उसको कृपया आप जल्दी से जल्दी साफ करवाइए, ठीक है। देखिए छात्रवृत्ति में खाता, यानी अगर आपको खाता खुलवाना है बैंक में तो आप छात्रवृत्ति यानी स्कॉलरशिप के लिए आप खाता खुलवाने जा रहे हैं तो आपको लिखना होगा शाखा प्रबंधक को कि मेरी छात्रवृत्ति आनी है, जिसके लिए मुझे बैंक खाते की आवश्यकता है, अतः आप जल्द से जल्द मेरा खाता खोलने की कृपा करें, ठीक है। आप देखिए कुटीर उद्योग करने के लिए यानी बाबू आपको छोटा मोटा धंधा करना है, उसके लिए बैंक से लोन लेना है, उसी के लिए आपको शाखा प्रबंधक यानी बैंक मैनेजर को एक पत्र लिखना है। बहुत ही आसान है, बस थोड़ा सा खोपड़ी खोलने की जरूरत है, ठीक है। आप देखो प्रश्न संख्या लास्ट पर आपको लिए चलते हैं निबंध, जो कि सबसे ज़्यादा फेमस और सबसे ज़्यादा और कभी ना पीछा छोड़ने वाला क्वेश्चन है। आईएएस और आईपीएस में भी निबंध आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। देखिए तो इसमें सबसे पहले आपको तैयार कर लेना है आतंकवाद की समस्या, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और बाढ़ की समस्या, बेरोजगारी, प्रदूषण, जनसंख्या, आज़ादी का अमृत महोत्सव और विज्ञान। देखिए दोस्तों निबंध बहुत टॉपिक पर आपसे पूछे जाते हैं, तो इसमें आपको कभी कभी पूछा जाता है प्रिय लेखक या प्रिय कवि, तो उठाए के वही वासुदेव शरण अग्रवाल का जीवन परिचय लिख देना है। बहुत ही आसान है निबंध उबंध, बस थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है। जब पढ़ेंगे तो सब कुछ आसान लगेगा और मोबाइल चलाएंगे तो सब कुछ कठिन लगेगा बाबू, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़िए, पढ़ने की आदत डालो, मोबाइल वोबाइल को फेंको कूड़ेदान में, ठीक है। आतंकवाद की समस्या तैयार कर लेना है, बाढ़ की समस्या, बेरोजगारी, प्रदूषण, जनसंख्या, आज़ादी का अमृत महोत्सव और विज्ञान पर आपको तैयार कर लेना है। और देखिए किस पर तैयार करना है, प्रिय लेखक या प्रिय कवि या प्रिय पुस्तक, कुछ इस तरीके से पूछे जाते हैं। तो अगर आप सिर्फ इतना तैयार कर लेते हो ना, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि बाबू आपका एक भी नंबर 9 में से नहीं कटने वाला। तो अगर आज की ये वीडियो बाबू पसंद आई हो ना, तो लाइक ना करो, शेयर सबसे पहले अपने उन दोस्तों में करो जो अभी पढ़ नहीं रहे हैं, वो सोचते हैं कि शुरुआत कहाँ से करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो उनको जल्दी से ही वीडियो शेयर कर दो, उनका 100 नंबर आज ही पक्का हो जाएगा। एकदम वीडियो देखकर खुश हो जाएंगे और आपको thank you करेंगे। तो आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और अगर ज़्यादा पसंद आई हो ना तो एक प्यारा सा कमेंट कर देना। चलिए मिलते हैं आपसे किसी और शानदार धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।
तो अगर बोर्ड परीक्षा 2025 में ना सब धुआं धुआं करना है तो वीडियो को पूरा जरूर देख लियो, ठीक है। देखो सबसे पहला और सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है मोलरता, उसके बाद मोललता, मोल प्रभाज और मोल अंश। इस पर न्यूमेरिकल भी बहुत ज्यादा पूछता है, तो आप मोलरता को एकदम अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, मोललता को पढ़ लीजिए, मोल प्रभाज या फिर मोल अंश, कहीं पर मोल अंश पूछता है, कहीं पर मोल प्रभाज पूछता है, तो बात एक ही है, ठीक है। और देखिए सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इसे कह सकते हैं, इसे आप बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक राउल्ट का नियम, राउल्ट का नियम आपके बोर्ड एग्जाम में लगभग लगभग हर साल किसी न किसी सेट में उठाकर छाप देता है, ठीक है। तो राउल्ट का नियम बाबू एकदम अच्छे तरीके से तैयार कर लियो, ठीक है। और देखो हेनरी का नियम, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप खूब अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। हेनरी का नियम आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बाबू बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हेनरी का नियम और राउल्ट का नियम। अगर राउल्ट का नियम नहीं आया तो हेनरी वाला नियम बाबू जरूर आएगा, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं।
अगला टॉपिक, अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वथनांक में उन्नयन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और उसी से मिलता जुलता एक और टॉपिक है हिमांक में अवनमन, ठीक है। और देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है सब टॉपिक। और प्रासरण दाब हर साल आपके बोर्ड एग्जाम में आता है, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक प्रासरण दाब। और वांट हाफ गुणांक ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप तैयार कर लेना, ठीक है। और देखिए मोलर चालकता, ये भी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मोलर चालकता को आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। ये सब छोटे छोटे टॉपिक हैं, 1 से 2-3 लाइन में आपसे क्वेश्चन लिखना होता है और 2 से 3 नंबर में एक क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो इसे आपको तैयार कर लेना, ठीक है। और देखिए तुल्यांकी चालकता क्या है, इसको भी आपको पढ़ लेना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए कोलराउश का नियम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इसे हम बोल सकते हैं, कोलराउश का नियम, तो इसे आप जरूर तैयार कर लेना, कोलराउश का नियम। और देखिए फैराडे का नियम, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फैराडे का नियम, तो इसे आपको जरूर तैयार कर लेना है, आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए मानक इलेक्ट्रोड विभव, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मानक इलेक्ट्रोड विभव, तो इसको खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है और इसका सॉल्यूशन भी मैं जल्द आपके लिए लेकर आने वाला हूं, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो जल्दी से, फिर पीडीएफ की झंझट नहीं रहेगी, स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए आगे देखते हैं, ठीक है दोस्तों। अगला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ईंधन सेल। आपके बोर्ड एग्जाम में लगभग हर साल पूछा जाता है ईंधन सेल, और पूछा जाता है सीसा संचायक सेल, ठीक है। इनको खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है, ईंधन सेल और सीसा संचायक सेल, ठीक है। ये सब समझ लीजिए आपकी नोट्स तैयार हो रही हैं, इनको सिर्फ अगर आप पढ़ लेते हो बोर्ड एग्जाम में तो आप अच्छे से अच्छा मार्क्स स्कोर करने वाले हो, ठीक है। और देखिए निर्नष्ट समीकरण, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नर्नस्ट समीकरण, तो इसको भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और देखिए संक्षारण, संक्षारण को खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और नर्नस्ट समीकरण मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आपको पढ़ लेना है। और देखिए आपसे बोर्ड एग्जाम में अभिक्रिया की दर पूछता है या फिर अभिक्रिया का वेग पूछता है, तो ये भी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, 2 से 3 नंबर में पूछा जाता है दोस्तों, अभिक्रिया की दर या अभिक्रिया का वेग, ठीक है। और देखिए शून्य कोटि की अभिक्रिया का व्यंजक भी आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको आपको तैयार कर लेना है। शून्य कोटि की अभिक्रिया को एकदम रट डालना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, हर साल आपके क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलता है शून्य कोटि की अभिक्रिया, ठीक है। उसके बाद देखिए प्रथम कोटि की अभिक्रिया, ये इस पर देखिए दोस्तों शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए व्यंजक आपसे पूछता है, न्यूमेरिकल इससे बनते हैं, ठीक है। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए व्यंजक, तो इसको आपको खूब अच्छे तरीके से जब पढ़ लेंगे तो सब कुछ आपको समझ में आएगा। और आपसे पूछता है अभिक्रिया की कोटि और आणविकता, ठीक है। अब अगले टॉपिक पर हम आपको लिए चलते हैं, अभिक्रिया की कोटि और आणविकता, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब देखिए अगला टॉपिक कौन सा है दोस्तों, संक्रमण तत्व, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है संक्रमण तत्व, ये आपसे 2 से 3 नंबर में पूछा जाता है संक्रमण तत्व। और आंतरिक संक्रमण ये क्या होता है, इसको भी आपको तैयार कर लेना है, संक्रमण तत्व और आंतरिक संक्रमण, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं कि कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको तैयार करके जाना है। अगला टॉपिक है दोस्तों लैंथेनाइड संकुचन, ये भी बोर्ड एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, लैंथेनाइड संकुचन और लिगैंड। अगला टॉपिक है दोस्तों लिगैंड। लिगैंड को खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, इसकी परिभाषा वगैरह और इसके प्रकार को भी आपको देख लेना है, ठीक है। और देखिए वर्नर सिद्धांत, वर्नर ने क्या सिद्धांत दिया, इसको भी आपको खूब अच्छे से पढ़ लेना है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है वर्नर का सिद्धांत, ये आपसे बोर्ड एग्जाम में 5 नंबर में पूछा जा सकता है, ठीक है। और देखिए संयोजकता आबंध, संयोजकता आबंध सिद्धांत, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको पढ़ लेना है। और देखिए सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कह सकते हैं दोस्तों इसको, हेलो एल्केन तथा इसके रासायनिक गुण, ठीक है, हेलो एल्केन तथा इसके रासायनिक गुण, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला टॉपिक है दोस्तों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हेलो एरीन तथा इसके रासायनिक गुण, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगला टॉपिक दोस्तों आप देख सकते हैं पॉलीहैलोजन यौगिक, ये भी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पॉलीहैलोजन यौगिक, ठीक है। अब अगला सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक दोस्तों 5 नंबर में हर साल पूछा जाता है, अगर नहीं पूछा गया तो आपके बोर्ड एग्जाम में इस पूरा नजरे नहीं आएगा, क्लोरोफॉर्म बनाने की विधि, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्लोरोफॉर्म, ठीक है। तो क्लोरोफॉर्म को एकदम अच्छे तरीके से पूरा पोस्टमार्टम इसका कर देना है, ठीक है। अब देखिए अगला दोस्तों क्वेश्चन है अल्कोहल तथा इसके रासायनिक गुण।
दोस्तों अगला सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है अल्कोहल तथा इसके रासायनिक गुण, यानी बाबू दारू। दारू जानते हैं, बोर्ड गांव में बहुत सारे लोग इसे पीकर हंगामा मचाए रहते हैं, ठीक है। और देखिए ल्यूकास परीक्षण, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से very very most important topic है दोस्तों, ल्यूकास परीक्षण। चलिए अब आपको बताते हैं कि आगे कौन कौन से टॉपिक या फिर क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं, ठीक है। तो जल्दी से दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट आप ले लो ताकि आपको पीडीएफ ढूंढने की जरूरत ना पड़े। तो चलिए आगे देखते हैं हम लोग। दोस्तों अगला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है फिनॉल। सबसे पहले आपको पढ़ना है फिनॉल क्या होता है, इसके बनाने की प्रयोगशाला विधि को आपको देख लेना है और फिनॉल के रासायनिक गुण, ठीक है, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए अगला टॉपिक है दोस्तों ईथर, ठीक है। ईथर क्या है, इसको आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। ईथर क्या है, ईथर के रासायनिक गुण, इसको आपको अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, ठीक है। ईथर को आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। उसके बाद सबसे ज्यादा important topic, very important topic है दोस्तों डाई एथिल ईथर बनाने की विधि। आपके बोर्ड एग्जाम में लगभग लगभग हर साल ये पूछा जाता है, ठीक है। और देखिए इसी से रिलेटेड एक टॉपिक है एल्डिहाइड तथा इसके रासायनिक गुण, इसको भी आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और देखिए डाई एथिल ईथर बनाने की विधि दो बार लिख उठा है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं। और देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर्मेल्डिहाइड बनाने की विधि, इसको भी खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़कर जाना है। और देखिए कीटोन क्या होता है और इसके रासायनिक गुण को आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। ये आपसे 2-3 नंबर में लगभग पूछा जाता है। अगर 2-3 नंबर में नहीं पूछा गया तो 5 नंबर में ये आपसे पूछा जाएगा कीटोन की पूरी व्याख्या करने के लिए, ठीक है। और देखिए एसीटोन बनाने की प्रयोगशाला विधि, इसको भी आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए इससे ही इसके आगे दोस्तों कार्बोक्सिलिक अम्ल तथा इसके रासायनिक गुण आपको पढ़ना है। कार्बोक्सिलिक अम्ल क्या होता है और इसके रासायनिक गुण को, बात समझ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए आगे देखिए फार्मिक अम्ल बनाने की प्रयोगशाला विधि। फार्मिक अम्ल क्या होता है सबसे पहले इसको पढ़ लेना है, फिर इसके बनाने की प्रयोगशाला विधि को आपको तैयार कर लेना, ठीक है। और देखिए टॉलेन अभिकर्मक, ये आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है टॉलेन अभिकर्मक, तो इसको भी आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। अब चलिए दोस्तों आगे देखते हैं कि कौन सा टॉपिक आपको तैयार कर लेना है, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लो, ठीक है, इतना ले लो, फिर इसके बाद इतना ले लो, ठीक है। अब चलिए आगे दोस्तों अगला टॉपिक है फेहलिंग विलयन, ठीक है। फेहलिंग विलयन क्या होता है इसको खूब अच्छे तरीके से पढ़कर जाना है, ठीक है। और देखिए यमीन क्या होता है तथा इसके रासायनिक गुण, यमीन आपको पढ़ लेना है और इसके रासायनिक गुण। और देखिए यथिल यमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि, इसको भी खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़कर जाना है, बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और देखिए अब देखिए बहुत ही सिंपल सिंपल टॉपिक आपके लिए आ रहे हैं, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट क्या होता है तथा इसके वर्गीकरण यानी इसके प्रकार कितने भागों में कार्बोहाइड्रेट बटा होता है, बात समझ रहे हैं। और देखिए मॉलिस परीक्षण आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और देखिए ग्लूकोज पढ़ लेना है, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज, ये सब very very most important topic, बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान होते हैं, बात समझ रहे हैं। अब देखिए यमीनो अम्ल क्या होता है इसको भी आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। और प्रोटीन, एंजाइम, हार्मोन, इसको भी आपको पढ़ लेना है। प्रोटीन क्या होता है, एंजाइम क्या होता है और हार्मोन्स क्या होता है, इसको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। और जो विटामिन वाला चैप्टर है ना, इसकी पूरा पूरा आपको पोस्टमार्टम करना है कि विटामिन क्या होता है, विटामिन की कमी से कौन से रोग होते हैं और क्या विटामिन खाने से, क्या विटामिन की कमी से कौन से रोग हो जाते हैं, ये सब आपको पढ़ लेने हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए आता है डीएनए क्या होता है और आरएनए क्या होता है, इसको खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है। और आपके बोर्ड एग्जाम में हर साल ये पूछा जाता है डीएनए और आरएनए में अंतर, बात समझ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए आगे जो है ये सब रिएक्शन आपके लिए आ रहे हैं, उर्टज अभिक्रिया, ठीक है। उर्टज अभिक्रिया ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उर्टज फिटिंग अभिक्रिया ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सब very very most important topic है। और देखिए हुन्स डीकर अभिक्रिया ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से very very most important topic है, हुन्स डीकर अभिक्रिया, ठीक है। और देखिए हैलोफार्म अभिक्रिया ये क्या होता है, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हैलोफार्म अभिक्रिया, ठीक है। अब देखिए राइमर टीमन अभिक्रिया ये भी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से आपके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइमर टीमन अभिक्रिया। और देखिए विलियमसन संश्लेषण ये भी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगली अभिक्रिया दोस्तों कोल्बो सीमिट अभिक्रिया, ठीक है। और यल्डोल संघनन आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और वेरी वेरी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए बहुत ही आसान है सब है, एक दो लाइन में इनकी परिभाषा होती है, आपको बहुत ही जल्दी से। अब चलिए दोस्तों आगे देखते हैं कि कौन कौन से टॉपिक आपको तैयार करके जाना है, ठीक है।
अगला टॉपिक दोस्तों है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लीमेंसन अपचयन, इसको जरूर तैयार करके जाना। और देखिए कार्बिल यमीन, ये आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और हाफ मैन ब्रोमाइड अभिक्रिया, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक स्मिथ अभिक्रिया। ये जितने भी टॉपिक आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया है ये सब बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको जरूर तैयार करके जाना, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी और शानदार सी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।
आज की इस वीडियो से 100 नंबर आपका पूरा पक्का होने वाला है और सिर्फ इतना पढ़ लो जो आज की इस वीडियो में मैं आपको दोस्तों बताने वाला हूं। आपके क्वेश्चनवा पेपरवा में कुल 12 क्वेश्चन आएंगे और उन 12 क्वेश्चन का बाबू सॉल्यूशन हम आज की इस वीडियो में पूरा लेकर आए हैं, उसको सॉल्व करके बताएंगे कि 100 नंबर आपको कहां से मिलेगा। चलिए दोस्तों, तो समय काहे बर्बाद कर रहे हो, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट समय है, अब आपके पास समय नहीं बचा है। ये 3 से 4 महीना ना इतनी जल्दी खत्म हो जाएगा कि पता भी नहीं चलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आपके क्वेश्चन पेपर जब आपको पेपरवा मिलेगा ना, तो उसमें जो सबसे पहला प्रश्न होगा वो बाबू अनसीन पैसेज वाला होगा और 15 नंबर का होगा। बहुत हलवा है, बस हमारी बातों को ना गौर से सुनना। देखो बाबू, आपको क्वेश्चन पेपर एक ठू मिलेगा, उसमें एक पैसेज दिया रहेगा जो कि ना आप कभी देखे रहेंगे और ना कभी आप पढ़े रहेंगे, इसीलिए इसका नाम का है अनसीन पैसेज, ना कभी देखा गया हुआ पैसेज। बतिया समझ में आ रही है ना? देखो अनसीन पैसेज इतना बड़ा समझ लो आपको दे दिया गया, अब उसके नीचे 3-4 ठो क्वेश्चन रहेंगे। अब उन क्वेश्चनवा का अगर आप आंसरवा ना इसी में से छांट के लिख देते हो तो आपको 15 नंबर मिलेंगे। बहुत ही सिंपल होता है बाबू, करना क्या रहता है देखिए हम समझा रहे हैं आपको, ठीक है। कुछ है नहीं यहाँ पर, मिल गया मिल गया, समझाने के लिए इतना काफी है, ठीक है। आप देखो बाबू, जैसे ही मान लो ये इतना आपका पैसेज है, ठीक है, इसमें कोनो कहानी लिखी हुई है राजा रानी की। आप देखो उसमें क्या करना है, आप देखो इसको पहले खूब अच्छे से पढ़ लो, ठीक है, पढ़े हो ना। आप देखो अब इसके क्वेश्चन को पढ़ो कि इसमें पूछा क्या जा रहा है। अब इसको इसमें से छांट कर इसका आंसर आप दे दो। अब जैसे देखो
समझाने के लिए मैं बता रहा हूं, ठीक है। देखिए जैसे इसमें लिखा है कि राजा के पास 5 घोड़े थे, बतिया समझ में आ रही ना। अब देखो, अब क्वेश्चनों में अगर आपसे पूछा जाए कि राजा के पास कितने घोड़े रहे, तो आप तुरंत ही बताओगे कि राजा के पास 5 घोड़े थे, ठीक है। बात समझ में आ रही ना। तो इस तरीके से अनसीन पैसेज होता है, बहुत ही आसान होता है, एक ठो लुल्ल लड़का भी कर ले जाएगा, एकदम आसान होता है, करना कुछ नहीं रहता। 5 नंबर एग्जामिनर समझ लो बाबू एकदम फ्री में आपको थमा दे रहा है बोनस की तरह, ठीक है। अब देखो बाबू, section A B C D, 4 section आपके क्वेश्चन और पेपर में आते हैं। अब पहला जो सेक्शन है ना वो एक ही प्रश्न में ससुरा खत्म हो जाता है, यानी सेक्शन ए जो है ये अनसीन पैसेज में ही खत्म हो जाता है। अब आपके पास आता है सेक्शन बी। अब सेक्शन बी पर आपको लिए चलते हैं, ये समझ में नहीं आवा ना तो ध्यान से देखो, ठीक है। देखो जैसे हिंदिया में दिया रहता है आपको आ और बा खंड करके देके, या फिर कहीं पर का खंड खा खंड, दो ही खंड Hindi में आता है, इसमें 4 खंड आता है, ए खंड हो गया, बी खंड, सी डी, ठीक है। अब देखो ए खंड तो आपका खत्म हो गया, ए सेक्शन खत्म हो गया, ठीक है। अब देखो बाबू बी सेक्शन पर आ जाते हैं। बी सेक्शन में आपसे पूछा जाएगा आर्टिकल राइटिंग बबुआ, ठीक है, जो कि 10 नंबर का होगा, ठीक है। बतिया समझ में आ रही ना। और का याद कह के जाना है बाबू, ये हम बताए रहे हो, ठीक है, तो घबराने की कोनो जरूरत आपको नहीं है, ठीक है। देखो आर्टिकल राइटिंग बाबू बहुत ही आसान होता है, ठीक है। जो ऐसे लिखते थे पहले आप, ठीक है, निबंध, बात समझ रहे हो ना, उस निबंध का ये छोटका भयवा है आर्टिकलवा, बतिया समझ में आ रही ना। तो करना क्या रहता है, जैसे निबंध में आप 10-20 लाइन का लिखते थे, अब आर्टिकल में खाली आपको 4-5 लाइन को खूब अच्छे तरीके से आपको लिखना है, वही होता बबुआ आर्टिकल। अब इसमें आप तैयार का करना है इस समझ लो, ठीक है। देखो हमेशा पॉल्यूशन पर पूछा जाता है, पॉल्यूशन ससुरा कम खत्म ही नहीं हो रहा है, केवल निबंध में लिखा रहे हैं, ठीक है। देखिए पॉल्यूशन पर आपको आर्टिकल लिखने के लिए आता है, ठीक है। अब पॉल्यूशन पर आप तैयार कर लो, कभी कभी पूछेगा पॉल्यूशन प्रॉब्लम इन इंडिया, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है, ठीक है। और देखिए गेम पर आप तैयार कर लो, कभी कभी पूछेगा गेम वैल्यू, ठीक है, गेम वैल्यू, ठीक है, गेम वैल्यू पूछेगा। और कभी कभी पूछेगा importance of game in our life, यानी खेल का हमारे जिंदगिया में कौन महत्व है, ठीक है। और देखो फेस्टिवल पर पूछेगा, दीपावली वाले पर, ठीक है। बहुत ही पड़ाका दागे होगे सब लोग। अब एग्जामिनर अगर एग्जाम में पढ़ोगे नहीं ना तो एग्जामिनर तुम्हारा पड़ाका दाग देगा, तो इसलिए एग्जाम में पढ़ो बाबू ताकि अच्छा नंबर लेके आओ, ठीक है। देखो फेस्टिवल पर तैयार कर लो, कभी होली पर दे देता है और कभी दीपावली पर, इन्हीं दो पर ज्यादातर आर्टिकल देता है, ठीक है। अब चलिए दोस्तों लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर 3 पर, वो बहुत आसान है, चलो लेके चली थी ना। आ गए हैं बाबू अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 3 पर, यहूं 10 नंबर अभी मिलेगा, ठीक है। कैसे मिलेगा हम बताता हूं आपको। दिया जाएगा क्वेश्चन पेपर में लेटर राइटिंग। लेटर राइटिंग समझ रहे हो ना? अब ससुरा व्हाट्सएप फेसबुक का जमाना आ गया, ये लेटर वोटर कोई लिखता नहीं, खाली पेपरवे में लिखा जाता है। बतिया समझ में आ रही है ना? व्हाट्सएप का जमाना आ गया, ससुरा सन्न से सेकंडों नहीं लगेगा, अमेरिका मैसेजवा चला जाएगा। और लेटरवा का होता था, आज जैसे लेटर लगाए तो वो ट्रेन वगैरह से होते होते ससुरा 15 दिन में पहुंचता था, ठीक है, तब तक कोई टपक ही जाता था, ठीक है। अब देखो लेटर राइटिंग में करना क्या है मैं आपको बताता हूं। 10 नंबर में बाबू पूछा जाएगा, ठीक है। अब इसमें तैयार कौन कौन सा करना है ये समझ लो, ये हर साल पूछा जाता है बाबू। Banned loud speaker at late night, ठीक है, banned loud speaker at late night, यानी हमारे क्षेत्रवा में बहुत ज्यादा डीजे सीजे ससुरे बजते हैं और पढ़ने में बहुत ही दिक्कत होती है, तो इसी को बैन कराना है। किससे बैन कराएंगे? जिला अधिकारी से। बात समझ रहे हो? आपके क्वेश्चन में पेपर में पूछेगा कि banned letter to the district magistrate. ध्यान से सुने हो, नहीं तो इस कान से सुनोगे और इस कान से 120 की स्पीड में निकल जाएगा ससुरा जो हम बोल रहे हैं, ठीक है ना। तो ध्यान से सुने, ठीक है। आपके क्वेश्चन पेपर में पूछेगा write a letter to the district magistrate to causes loud speaker at late night, इस तरीके से बबुआ पूछा जाता है, ठीक है। तो loud speaker at late night पूछेगा या फिर पूछेगा loud speaker during in examination time, यानी या फिर पूछेगा इन बोर्ड एग्जाम टाइम, तो लिखना वैसे रहेगा, ठीक है, बात समझ रहे हो। तो ये वाला तैयार कर लियो, banned loud speaker at late night वाला, ठीक है, ये तैयार हो गया। और एक और तैयार कर लो, एक ना काम चले वाला है, ठीक है, बतिया समझ में आ रही ना, ठीक है। देखिए break down of water supply, या फिर पूछेगा break down of electric supply. हाँ भैया, बिजली की बहुत समस्या है, 3-4 दिन तक लाइट एकदम नहीं आती है, हर जगह का हाल हो चुका है, ठीक है। अब देखो break down of water supply, water supply का मतलब समझ रहे हो ना, आपके गांव में आजकल पानी टंकी लग रही होगी, 1-2 साल से लग रही है, अभी तक ससुर चल नहीं रही है, ठीक है। और देखिए इलेक्ट्रिक सप्लाई, तो आपको ब्रेक डाउन यानी जो पानी की सप्लाई है वो बराबर नहीं आ पाता, पानी ससुरा नहीं आता एक एक दिन, और एक एक दिन तक लाइट नहीं आती, तो इस पर आपको लेटर लिखना है। किसको लिखेंगे? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को, ठीक है। और देखिए या फिर उसको लिखना होता है एडिटर को, यानी पत्र लिखने वालों को लिखना होता है, जो पेपर पेपर वाले होते हैं, जो न्यूज वगैरह वाले होते हैं, उनको लिखना होता है कि भैया हमारे गाँव में बाबू लाइट एकदम नहीं आती है, पनियो ससुरा नहीं आता है, अब आप एक काम करो कि इस समस्या को अपने अखबारवा में छापो ताकि मोदी योगी तक पहुंचे ना, तब जल्दी कराई है, ठीक है। बतिया समझ में आ रही है ना। अब देखिए एक ठो और लेटर बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है ससुरा, क्राइम बाय टीनेजर्स, यानी जो किशोरों द्वारा, किशोर मतलब समझ रहे हैं ना, 15 से 25 साल वाले जो लोग जुर्म करते हैं, कहीं पर चोरी कर लेंगे, कहीं पर एटीएम वो उठा ले जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से होता है, उन पर जो क्राइम करते हैं, अपराध करते हैं, उन पर आपको लेटर लिखना है। बात समझ में आ रही है ना? अगर ना समझ में आए तो कमेंटों में जरूर बता देना, ठीक है। आप देखिए अब लेके चलते हैं आपको, तो 10 नंबर मिला ना, इससे मिलेगा, जब एक लिखोगे याद करके अपने क्वेश्चन पेपरों में तब मिलेगा। तो 10 नंबर का लेटर राइटिंग आ जाता है बाबू। अब लिए चलते हैं बाबू आपको क्वेश्चन नंबर 4 और 5 पर। ये ग्रामर सेक्शन है, ठीक है, इसमें सब आपके ग्रामर पूछे जाएंगे। का का पूछा जाएगा पहले ही बता देते हैं। देखो डायरेक्ट इनडायरेक्ट पूछा जाएगा, सिंथेसिस पूछा जाएगा, आइडियम्स एंड फ्रेसेस पूछा जाएगा, और ट्रांसफॉर्मेशन पूछा जाएगा, सिंटैक्स पूछा जाएगा, synonyms, antonyms, one word substitution और होमोफोन्स। ये सब खिचड़ी फिचड़ी पक के ना टोटल यहां से 20 नंबर वो आपको मिलेगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, ये बाबू रटने वाली चीज नहीं है कि आप कहानी याद कर लियो और जाके पेपर में छाप दियो, ऐसा नहीं होता है। जो याद करेंगे उस ससुरा क्वेश्चन पेपर में मिलेगा ही नहीं, ठीक है। तो इसका रोल समझना है कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट कैसे काम करता है, किस तरीके से इसको लिखना होता है। हाँ, ये जो सिनोनिम्स एंटोनिम्स है ना, 2-4 वर्ड को अगर आप याद कर लिए और क्वेश्चन पेपर में फंस गया तो आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी, और बाकी डायरेक्ट इनडायरेक्ट में ना दाल नहीं गलने वाली है, ठीक है। इसको पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, और आने वाली वीडियो में हम आपको ये सब एकदम हलवा कह के बताने वाले हैं, ठीक है। तो आपको इतनी सब चीजें पढ़नी है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट तैयार कर लो, इनडायरेक्ट तैयार कर लो, सिंथेसिस, आइडियम्स एंड फ्रेसेस तैयार कर लो, ट्रांसफॉर्मेशन तैयार कर लो, सिंटैक्स तैयार कर लो, सिनोनिम्स तैयार कर लो, एंटोनिम्स, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और होमोफोन्स। बाबू इतना तैयार कर लो, 20 नंबर आपको आराम से मिल जाएगा। बस इसको खूब अच्छे तरीके से तैयार करना, रटने की जरूरत नहीं बाबू। सिर्फ आप तो तमन किनारे रटने लगते हो, उसके बाद एग्जाम में सब जाके भूल जाते हो, तो ऐसा नहीं करना, समझ को पढ़ना बाबू आपको, ठीक है। अब लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर 6 पर, उसमें ट्रांसलेशन करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है, बस समझ रहे हो। चलिए आगे देखते हैं बाबू। क्वेश्चन नंबर 6 पर आपको करना होगा ट्रांसलेशन। ये कितने नंबर का पूछा जाएगा? ज्यादा नहीं, 5 नंबर का पूछा जाएगा। 5 नंबर का कम है क्या? 5 नंबर बहुत है, ठीक है, पास होने के लिए।
ट्रांसलेशन Hindi टू English आपको करना होगा। यानी इस तरीके से बाबू एक ठू आपको पैराग्राफ दिया जाएगा, उसको आपको English में करके लिखना होगा। अभी गर्लफ्रेंडवा अगर मैसेज करेगी तो अगर ससुरे को समझ में भी नहीं आएगा तब भी ट्रांसलेट कर लेगा, लेकिन क्वेश्चन पेपर वाला ससुरे के दिमाग में नहीं घुस रहा है। तो करना क्या है बाबू, ध्यान से हमारी बात को समझो। करना क्या है, मेरी बातों को गौर से सुनना, ठीक है। इस पर बाबू आपको प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करनी है। आपके बुक में, आपके क्वेश्चन बैंक में पीछे दिया रहता है ट्रांसलेशन Hindi टू English, तो आप डेली जब उस पर आप रिवीजन करेंगे ना तो अपने आप खोपड़िया में घुसता चले जाएगा। अब एक जगह घुसे वाली है खोपड़िए तो वहां नहीं जाएगा तो कहाँ जाएगा, नाक में तो जाएगा नहीं, सीधा दिमागवे में जाएगा। तो जब आप रिवीजन करोगे तब सीधा जाएगा ना, वरना इधर उधर भाग जाएगा। पढ़ोगे आज कल भूल जाओगे। तो अब अगर आपको परमानेंटली याद रखना है ना तो दिमाग से पढ़ो बाबू, बात समझ रहे हो ना। अब देखो क्वेश्चन नंबर 6 भी खत्म हो गया। अब आपको लिए चलते हैं सेक्शन डी पर। इसमें बाबू बहुत नंबर है, ठीक है, 15 नंबर तो खाली प्रोजवास मिल जा रहा है, करना कुछ नहीं है, एकदम आलुआ है, ठीक है। मैं आपको बताता हूं करना क्या रहता है। क्वेश्चन नंबर 7 में आपको बाबू 2 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन दिया जाएगा, 3 दिया जाएगा, 2 ये करना होगा, ठीक है, जो आपको आता हो। इसके लिए बाबू 8 नंबर मिलेगा। और आपको क्वेश्चन नंबर 8 में पूछा जाएगा 1 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, एक के लिए बाबू 7 नंबर मिलेगा। एक क्वेश्चन पूछा जाएगा 7 नंबर। बतिया समझ रहे हो ना? तो हाँ तबे मिली ना जब पढ़ के जाओगे तब, वरना मुंह बचका के चले आओगे कि हमारा छूट गया, टाइम नहीं मिल पाया था, ये सब कहोगे ना तो पास नहीं हो पाओगे। मैं जो बता रहा हूं उसे ध्यान से सुनना। जब आपको मालूम है कि ससुरा यहीं से पूछा जाएगा तो काहे नहीं पढ़ते हो यार। तो चलो देखो सॉल्यूशन, देखो सॉल्यूशन मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए प्रोज सेक्शन आपका होता है, ठीक है, जिसमें कहानियां दी रहती हैं। प्रोज में आप 3 लेसन को ना एकदम विधिवत तरीके से गांठ बांध लो कि इन ससुरों का एक भी लाइन नहीं छोड़ूंगा, एकदम अच्छे तरीके से खोपड़िया में बैठा लूंगा, ठीक है। देखिए आपको करना क्या है, 2 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन और 1 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, यही एग्जाम में करना है। तो आप एक काम करिए, the last lesson को खूब अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, इसी से ही ज्यादातर क्वेश्चन 90% क्वेश्चन इसी से आता है। और देखो अगर आपका the last lesson से नहीं आया ना तो लॉस्ट स्प्रिंग से जरूर आएगा, इसको मोदियो दादा रोक नहीं पाई है, ठीक है, बतिया समझ रहे हो। और देखो डीप वाटर से भी जरूर आएगा, देखिए the last lesson से अगर नहीं आया क्वेश्चन तो लास्ट स्प्रिंग से जरूर आएगा, अगर दोनों से नहीं आया ना तो डीप वाटरवा से जरूर आ जाएगा। तो आपको करना क्या है, इन तीनों को इतने अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, इतने अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए कि जौन इन सबका लेखकवा है ना वो भी एक बार चौनिया जाए कि तो ससुरा हमसे ज्यादा जान रहा है, हम ही लिखे हैं और हम ही को बता रहा है ससुरा, ठीक है। अब देखो, अब आपको लिए चलते हैं बाबू पोएट्री पर। पोएट्री मतलब समझ रहे हो ना, जो पोयम वगैरह होती हैं English में, ठीक है। उसमें क्या करना है मैं आपको बताता हूं। देखो 3 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन दिया जाएंगे, यानी 3 छोटे छोटे क्वेश्चन होंगे, उनका आंसर लिखना होगा, 6 नंबर वहां से मिलेगा। और central idea 10 number, question number 10 में आपसे पूछा जाएगा सेंट्रल आइडिया। तो टोटल मिलाकर पोएट्रिया से आपको मिल रहे हैं 10 नंबर वा। अब एकरे लिए क्या करना है बाबू, हमारी बातों को गौर से सुनना तभी समझ पाओगे, ठीक है। तो पोएट्री के लिए बाबू क्या करना है, हमारी बातों को गौर से सुनना, ठीक है। देखो इसमें भी वही काम आप करो जो पुरजवाम करे हो, एकदम आसान काम है। देखो my mother eight 66 वाला चैप्टर को उठाइए, खूब अच्छे तरीके से पढ़ते चले जाइए, एक भी लाइन ना छोड़िए। कहीं से भी एग्जामिनर अगर पूछ लेना तो खटाक से उसका आंसर दिमागवा में नाचे लागे, इतने अच्छे तरीके से आप पढ़ो, बतिया समझ रहे हो ना। अब देखो my mother eight 66 वाला पढ़ लो, ठीक है। ओके बाद पढ़ लो कीपिंग क्वाइट, ठीक है, और ओकरे बाद आप पढ़ लो ए थिंग ऑफ ब्यूटी। ये तीन ठू अगर आप तैयार कर लियो ना बाबू एकदम अच्छे तरीके से, तो एग्जामिनर का दादा भी आपको फेल नहीं कर पाएगा। 10 में से 8 नंबर तो ससुरा देगा ही, कहां जाएगा। जब अगर आप पूरा लिखे रहोगे ना तो एग्जामिनर मजबूर होकर आपको नंबर देगा। लेकिन शर्त है कि लिखना पड़ेगा बाबू, लिखेंगे तभी जब आप पढ़े रहेंगे, वरना कुछ भी ऊट पटांग लिखकर चले आएंगे। तो आपको पढ़कर जाइए, जब मैं बता रहा हूं कि यहीं से आएगा तो पढ़कर जाइए ना यार, और एग्जाम में छाप कर आइए। ऐसा नहीं आपको तरसना पड़े एक एक नंबर के लिए कि ये माँ साहब आ ही नहीं रहा है, क्या करें, ठीक है। ऐसा बोलने की जरूरत ना पड़े। और कभी भी एग्जाम में का शब्द आपके दिमाग में ना आए। इस ससुरा इतना खतरनाक है ना, तो आदमी को ससुरा परेशान कर देता है। जब आप क्वेश्चन पेपर लेंगे ना, अगर एक को क्वेश्चन नहीं आया ना तो ये ससुरा शब्द जरूर आएगा, काश पढ़ लिया होता, काश थोड़ा और पढ़ लिया होता। इस ससुरा काश शब्द को ना अपने जीवन में से निकाल दो एकदम, ठीक है। अब चलो देखो बात बहुत हो चुकी। अब चलो दोस्तों देखिए 10 नंबर क्वेश्चन आपका यहां तक क्लियर हो गया, 2 क्वेश्चन और बचा है, ठीक है। चलो उसको भी देख लेते हैं, ठीक है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 9 में आपसे पोएट्री वाला क्वेश्चन तैयार हो गया। अब आता है सप्लीमेंट्री बचता है, 10 और 11 और 12 सप्लीमेंट्री के ही क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं कि उसमें क्या पूछा जाता है, ठीक है।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 में आपसे पूछा जाएगा 2 short answer type question, एकरे लिए बाबू 8 नंबर आपको मिलेगा, बात समझ रहे हो। और देखो क्वेश्चन नंबर 12 में आपसे पूछा जाएगा 1 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, इसके लिए बाबू आपको 7 नंबर मिलेगा। तो जिस तरीके से अभी हमने प्रोज वाला आपको बताया है उसी तरीके से सेम टू सेम सप्लीमेंट्री का आएगा। 15 नंबर आपका सप्लीमेंट्री से भी मिल रहा है, उसी तरीके का सेम टू सेम क्वेश्चन पूछा जाएगा, बस क्वेश्चन अलग होगा बाबू, पूछने का तरीका वही होगा, नंबर भी वही होगा, लिखना भी आपको वही रहेगा, तैयार भी आपको उसी तरीके से करना होगा। हमारी बात समझ रहे हैं आप, ठीक है। तो देखो अब इसमें क्या करना है, शुरुआत के 3 चैप्टर्स आपको उठाना है, जैसे मैंने आपको प्रोज में बताया है, बस उसको खूब अच्छे तरीके से बाबू पढ़ डालना है। ऐसा पढ़ना है ना कि एक भी लाइन ना छूट पाए पूरी बुक से, कहीं से भी अगर सप्लीमेंट्री के इन 3 चैप्टर से आपको क्वेश्चन किया जाए ना तो आप तुरंत उसका आंसर दे ले जाओ। इस तरीके की तैयारी करनी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अब दोस्तों सप्लीमेंट्री के लिए जिस तरीके से मैंने बताया है उस तरीके से आपको तैयारी कर लेनी है। अगर नहीं कर पाए सप्लीमेंट्री की तैयारी तो कमेंट बॉक्स में बताना बाबू, मैं कमेंट में रिप्लाई दे दूंगा कि यही यही चैप्टर्स पढ़ लीजिए। शुरुआत के 3 चैप्टर्स आपको पढ़ना है, इतना खुद से करना है, तभी पता चलेगा कि हाँ सेल्फ स्टडी भी आप कुछ करते हो। तो टोटल आपके 100 नंबर आज की इस वीडियो से क्लियर हो गए कि कहां से क्या तैयार करना है, ठीक है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई हो बाबू तो लाइक कर दो यार, पैसा नहीं लगता मेरे भाई, ठीक है, लाइक कर दो जल्दी से। और हाँ कमेंट भी अगर मन कहे तो कर देना, नहीं तो कोनो बात नहीं। और हाँ अपने वो दोस्तों में जरूर शेयर कर देना जो हरदम ससुरे मोबाइल चलाते रहते हैं, उनको जरूर शेयर कर देना, ठीक है, कि मोबाइल वोबाइल चलाने का समय बाबू अब गवा, अब पढ़ाई करो खाली, नहीं तो ऐसे दिन भर स्क्रॉल स्क्रॉल करते रहोगे मोबाइल और हाथ कुछ नहीं आएगा, फिर अंत में वही कहे हुए काश पढ़ लिया होता। ऐसा करने से काम नहीं चलेगा बाबू, ठीक है। तो अब पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। एग्जामिनर जो होते हैं वो भी अब आपसे 4 गुना ज्यादा जानने लगे हैं कि अब आजकल ससुरे क्या कर रहे हैं, बनाकर लिखने से काम नहीं चलेगा, अब आपको एग्जैक्ट वही लिखना होगा। देखो बाबू आपके पास संसाधन भी तो बहुत हैं आज के जमाने में, पहले क्या होता ना था ना, कि पैदल लोगों को जाना पड़ता था लगभग 10-10 किलोमीटर पढ़ने के लिए। अब का है ससुरा 5 इंच की मोबाइल आ गई है, उसी में हम हमारे जैसे और 4-5 मास्टर हैं, वो सब बता देते हैं कि यही यही आएगा, लेकिन फिर भी ये ससुरे पढ़ाई नहीं करते हैं। फिर भी बहुत सारे ऐसे लड़के होते हैं जो ससुरे फेल हो जाते हैं, उस ससुरे दिमागवा अपना नहीं लगाते हैं। अभी अगर कोनो फिल्म पिक्चर देखे हो ना तो 2-2 3-3 घंटा तक ससुरे आँख उसी में लगाए रहेंगे, लेकिन जब पढ़ाई करने का मन आए तो नींद लग रही है, मन नहीं कर रहा है, यही सब बताएंगे, ठीक है। तो ऐसा करने से काम नहीं चलेगा बाबू, अब पढ़ाई करो, ठीक है। एक ही बात जाते जाते आपसे बोलना चाहूँगा, अगर आपके दिल को छू जाए तो पढ़ाई शुरू कर देना बाबू, कमेंट वमेंट करने की कोनो जरूरत नहीं है, बस आप पढ़ाई करो, पास हो जाओ, अपने माँ बाप की फीस ना बर्बाद करो यार। जब एक पैसा कमाना पड़ेगा जब ना, तब समझ में आएगी किस किस तरीके से आपके माता पिता ने आपकी फीस बदल गई। तो मोटिवेशन लाइन जाते जाते आपको सुनाता चलूं कि अपना समय बर्बाद मत करो, इस समय ने अच्छे अच्छों को बर्बाद कर दिया। समय है बदल जाओ, अगर समय से बदल गए तो अच्छा लगेगा, और अगर समय ने बदला ना तो बहुत तकलीफ होगी। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों अगर आप Class 12 के स्टूडेंट हो और 2025 में आपको अपना पेपर देना है तो Physics में 70 में 70 बिल्कुल आज की इस वीडियो से आपका पक्का होने वाला है। बस आपको इतना पढ़ लेना है जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताना वाला हूं। दोस्तों बहुत मेहनत करने के बाद, बहुत से मॉडल पेपर, बहुत से प्रीवियस ईयर पेपर को खंगालने के बाद आपके सामने ये वीडियो आया है। वीडियो को पूरा देख लेना जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बस इतना पढ़ लो, 70 में 70 नंबर आपका बिल्कुल पक्का हो जाएगा, इसकी 100% गारंटी है। लेकिन दोस्तों आपको पढ़ना पड़ेगा जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए बिना समय गवाते हुए हम आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहला जो टॉपिक आपको तैयार करना है कूलाम का नियम। हर साल आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा ही जाता है, 1 से 2 नंबर में, ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, 1 से 2 नंबर में ये पूछा जाता है। कूलाम का नियम बहुत ही सिंपल होता है, ठीक है। और देखो उसके बाद आपको तैयार कर लेना है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ये भी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। उसके बाद अगला टॉपिक है दोस्तों विद्युत बल रेखाएं। ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, विद्युत बल रेखाएं, ठीक है। उसके बाद देखिए
बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक, ये 5 नंबर में आपसे एक निगमन पूछा जा सकता है, तो इसको आपको तैयार कर लेना है। क्या पूछा गया दोस्तों? बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक आपको प्राप्त करना होगा। बात समझ रहे हो, ठीक है। अब देखो अगला टॉपिक है दोस्तों विद्युत द्विध्रुव के कारण, ठीक है, विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ये दोनों जो हैं ये आपके निगमन हैं, इनके अगर आप तैयार कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे आपको तैयार करके ही जाना है, ठीक है। अब चलिए देखते हैं आगे कौन सा टॉपिक आपको तैयार करना है। अगला टॉपिक दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, विद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति रेखा पर स्थित बिंदु आवेश पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए दोस्तों गॉस की प्रमेय सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गॉस की प्रमेय, ठीक है, इसको आपको तैयार कर लेना है। अब दोस्तों अगला टॉपिक है, आप देख सकते हैं अनंत विस्तार की, ठीक है, अनंत विस्तार की समरूप कुचालक चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको तैयार कर लेना है। अनंत विस्तार की समरूप कुचालक चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 3 नंबर में पूछा जाता है लगभग लगभग हर साल, विद्युत विभव तथा विभवांतर, ठीक है, विद्युत विभव क्या है और विभवांतर क्या है, इसमें अंतर भी आपसे पूछा जाता है, तो इसे तैयार कर लेना, ठीक है। अगला टॉपिक है दोस्तों चालक की धारिता, इसको भी तैयार कर लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चालक की धारिता, ठीक है। अब देखिए आगे लिए चलते हैं आपको संधारित्र, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। संधारित्र क्या होता है इसको खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है। फिर संधारित्रों का संयोजन, यानी संधारित्र कितने प्रकार के हैं इनका संयोजन भी आपको पढ़ लेना है। और देखो विद्युत धारा, विद्युत धारा क्या होती है इसको भी आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ओम का नियम, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ओम का नियम, इसे आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और आगे देखिए विशिष्ट प्रतिरोध अथवा चालकता क्या है, इसको भी आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। विशिष्ट प्रतिरोध और या फिर चालकता, इसको आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए विद्युत प्रतिरोध क्या होता है इसको भी आपको पढ़ लेना है। 1 से 2 नंबर में इसकी परिभाषा आपसे पूछी जाती है, विद्युत प्रतिरोध से आप क्या समझते हो, कुछ इस तरीके से आपसे क्वेश्चन किया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
अगला टॉपिक जो कि दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किरचॉफ का नियम। Very very most important question इसको हम लोग कह सकते हैं, किरचॉफ का नियम। और देखिए बायो सेवर्ट का नियम, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बायो सेवर्ट का नियम, ठीक है। और देखिए एम्पियर का परिपथीय नियम, ये भी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से very very most important question है, एम्पियर का परिपथीय नियम, ठीक है। और देखिए चुंबकीय क्षेत्र, मैग्नेटिक फील्ड, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चुंबकीय क्षेत्र। और देखिए दिक्पात कोण, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको तैयार कर लेना है। 2 नंबर में आपसे पूछा जाता है दिक्पात कोण, ठीक है। और देखिए चुंबकीय फ्लक्स, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चुंबकीय फ्लक्स, इसको आपको तैयार कर लेना है, लगभग लगभग हर साल आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। और देखो फैराडे के चुंबकीय क्षेत्र के नियम, यानी फैराडे के जो चुंबकीय क्षेत्र के नियम है उनको बाबू आपको पढ़ लेना है, हर साल आपके बोर्ड एग्जामों में पूछा जाता है। और देखिए स्वप्रेरण क्या है, इसको आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सब छोटे छोटे प्रश्न हैं लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत हैं, हर साल आपके क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलते हैं। स्वप्रेरण आपको पढ़ लेना है। अन्योन्य प्रेरण, देखिए जब आप स्वप्रेरण को अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, अन्योन्य प्रेरण को आप अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, तो इन दोनों के अंतर में आपको खोजने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि स्वप्रेरण का ठीक अपोजिट अन्योन्य प्रेरण होगा, तो अंतर में वही लिखना होता है, ठीक है। और देखो आगे आपको तैयार कर लेना है एसी परिपथ, एलआर परिपथ, एलसी परिपथ, ये आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और देखिए वाटहीन धारा, वाटहीन धारा क्या होती है, इसको भी खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है। अगला टॉपिक जो कि दोस्तों बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ट्रांसफार्मर आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। ट्रांसफार्मर का सिद्धांत भी आपको अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, आपके बोर्ड एग्जाम में के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, very very most important topic इसे कह सकते हैं। और आगे देखिए विद्युत जनित अथवा डायनेमो या फिर जनरेटर, इसको आप समझ सकते हैं आम भाषा में, ठीक है। जनरेटर को ही डायनेमो या फिर विद्युत जनित्र बोला जाता है, ठीक है। और देखो मैक्सवेल का समीकरण क्या है, इसको आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, मैक्सवेल का समीकरण, ठीक है। और देखो मैक्सवेल का विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से Very very most important topic है मैक्सवेल का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम। बात समझ रहे हैं। अब आगे देखिए विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम क्या है, इसको भी खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है। Very very most important topic है विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, ठीक है। और देखो प्रकाश का परावर्तन, ये भी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। और आगे देखिए गोलीय दर्पण के लिए यू, अगला टॉपिक है दोस्तों गोलीय दर्पण के लिए you, we तथा एफ में संबंध, इसको आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 5 नंबर में ये आपसे पूछा जा सकता है। अगला टॉपिक है दोस्तों प्रकाश का परावर्तन, बहुत ही आसान होता है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रकाश का परावर्तन। अगला टॉपिक है दोस्तों पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन से आप क्या समझते हैं, इसके लिए आपको बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। और देखिए गोलीय पृष्ठ के लिए अपवर्तन का सूत्र 2 से 3 से 5 नंबर में ये आपसे पूछा जा सकता है, गोलीय पृष्ठ के लिए अपवर्तन का सूत्र ज्ञात कीजिए। और अगला टॉपिक इसी से मिलता जुलता है, पतले लेंस के लिए अपवर्तन का सूत्र यानी लेंस मेकर सूत्र आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये जितने भी टॉपिक्स आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, ये सब बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला टॉपिक है दोस्तों लेंस की फोकस दूरी के लिए सूत्र। लेंस की फोकस दूरी के लिए सूत्र आपको प्राप्त करना है, ये भी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगला टॉपिक है दोस्तों मानव नेत्र। मानव नेत्र ये आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको तैयार करके जाना है, कतई नहीं छोड़ना है, ठीक है। और देखिए अगला टॉपिक है बाबू सूक्ष्मदर्शी। सूक्ष्मदर्शी क्या है, इसको खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है और दूरदर्शी भी आपको पढ़ लेना है। सूक्ष्मदर्शी अथवा दूरदर्शी में अंतर क्या होता है, ये सारा कुछ आपको पढ़कर जाना है। दूरदर्शी की विभेदन क्षमता, दूरदर्शी की विभेदन क्षमता एवं सीमा, इसको भी आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। और हाइगेंस का सिद्धांत, very very most important topic दोस्तों, हाइगेंस का सिद्धांत, इसे जरूर तैयार कर लेना। और प्रकाश में डॉपलर प्रभाव, इसको भी अच्छे तरीके से याद कर लेना, ठीक है। और देखिए व्यतिकरण आपको पढ़ लेना है। और एक टॉपिक होता है विवर्तन, व्यतिकरण अथवा विवर्तन में अंतर, ये आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से very very most important topic है, ठीक है। और आगे देखिए प्रकाश तरंगों का व्यतिकरण, यंग का प्रयोग, ये आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से Very very most important topic है। आप देखिए दोस्तों अगला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है फ्रिंज चौड़ाई के लिए व्यंजक प्राप्त करिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और देखिए उसके बाद है दोस्तों इसी से एक मिलता जुलता एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक है प्रकाश विवर्तन, ठीक है। ये सब very very most important topic है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और देखिए कार्यफलन, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला महत्वपूर्ण टॉपिक आता है दोस्तों प्रकाश का विद्युत प्रभाव, ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसे आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और आगे देखिए प्रकाश विद्युत का उत्सर्जन के नियम, यानी प्रकाश विद्युत उत्सर्जन का जो नियम है उसको बाबू खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, ठीक है। आइंस्टीन का विद्युत समीकरण सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण। और देखिए रदरफोर्ड का कण प्रकीर्णन प्रयोग, जिसे आप कह सकते हैं परमाणु की खोज, ठीक है। और देखिए रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, ठीक है, रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल क्या होता है इसको आपको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। और हाइड्रोजन परमाणु का बोर मॉडल, हाइड्रोजन जो परमाणु होता है उसका बोर एक वैज्ञानिक का नाम है, ठीक है। जो मॉडल उन्होंने प्रस्तुत किया उस मॉडल को आपको अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम सबसे ज़्यादा most important topic hydrogen spectrum. और सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है नाभिकीय बल और अर्ध आयु, इस सब को खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। और देखिए 2 नंबर फिक्स करने वाला नंबर आता है टॉपिक अर्ध आयु तथा क्षय नियतांक में अंतर। ये सब जितने भी टॉपिक हैं ये सब बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। अगला टॉपिक आता है दोस्तों जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नाभिक की बंधन ऊर्जा। Very very most important topic है दोस्तों, नाभिक की बंधन ऊर्जा और नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन। नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में अंतर भी आपसे पूछा जाता है, तो इसको खूब अच्छे तरीके से आपके पढ़ लेना है। 3 से 4 नंबर आपके फिक्स होने वाले हैं। और अर्धचालक आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए ऊर्जा बैंड के आधार पर ठोसों का प्रकार, इसको भी खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़ लेना है। और देखिए पीएन संधि डायोड क्या होता है, इसको खूब अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। जेनर डायोड को पढ़ लेना है और चालक डायोड को पढ़ लेना है। जितने भी टॉपिक्स आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया है, ये सब टॉपिक आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।
मेरे भाइयों, अगर आपको भी 2025 में अपना बोर्ड एग्जाम देना है ना, तो आज की इस वीडियो से 100 नंबर टोटल आपका पक्का होने वाला है, इसकी 100% गारंटी है। बस करना क्या है, वीडियो को पूरा देख लेना है और बस इतना पढ़ लो जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों 100 नंबर आपके कहीं नहीं जाने वाले, बस इतना काम करना है जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। करना क्या है, आज की इस वीडियो में class 12 Biology के कुछ ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको बताने वाला हूं, जिन्हें अगर आप पढ़कर 2025 का बोर्ड एग्जाम देते हो तो Biology में आपको 70 में 70 लाने से कोई नहीं रोक सकता और 30 नंबर स्कूल से आसानी से मिल जाता है। तो आज की इस वीडियो को चलिए बिना समय गवाते हुए हम शुरू से शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला टॉपिक जो कि सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पढ़ना है जनन क्या होता है, ठीक है, जनन पढ़ लेना है। उसके बाद देखिए नर तथा मादा युग्मकोद्भिद का विकास, इसी में सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट नर तथा मादा युग्मकोद्भिद का विकास, ठीक है। उसके बाद आपको पढ़ना है निषेचन। निषेचन क्या होता है, निषेचन को पूरी अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। फिर उसी में होता है दोहरा निषेचन या फिर युग्मक जनन, ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और देखिए अगला टॉपिक है दोस्तों बहुभ्रूणता, ठीक है। बहुभ्रूणता क्या है, इसको आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही सिंपल ये सब चीज़ें हैं, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है। उसके बाद आप परागण को पढ़ लेना, उसी में होता है परपरागण एवं स्वपरागण। कभी कभी पूछ लेता है परपरागण और स्वपरागण में अंतर। जब आप परपरागण और स्वपरागण को बाबू अच्छे तरीके से पढ़ ले हो ना, तो इसका अंतर लिखने में कोनो दिक्कत आपको नहीं होने वाली, बात समझ रहे हो, ठीक है। आगे देखिए भ्रूणपोष एवं भ्रूण परिवर्तन, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें भी भ्रूणपोष एवं भ्रूण परिवर्तन में अंतर लिखिए। Biology में ज़्यादातर दोस्तों अंतर आपसे पूछा जाता है, तो अंतर आपको जरूर पढ़ लेना। जब आप इसके बारे में खूब अच्छे तरीके से पढ़े रहेंगे और इसके बारे में, तो इन दोनों के अंतर आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सेम इसका उल्टा ये होगा, बात समझ रहे हैं। अब देखिए अगला टॉपिक है दोस्तों नर एवं मादा जनन तंत्र। नर एवं मादा जनन तंत्र क्या है, इसका स्ट्रक्चर भी आपको देख लेना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 5 नंबर में पूछा जाता है। और उसी से मिलता जुलता एक और टॉपिक है विरसण, इसको भी आपको अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। अगला टॉपिक है दोस्तों शुक्र जनन एवं अंड जनन, ये भी आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शुक्र जनन एवं अंड जनन, इसमें भी अंतर आपसे पूछा जाता है। जो दो टॉपिक एक साथ हैं, जैसे देख लीजिए शुक्र जनन एवं अंड जनन, परागण एवं स्वपरागण, तो इसमें अंतर भी आपको याद कर लेना है, बात समझ रहे हैं। तो चलो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि पीडीएफ की जरूरत ना पड़े बाबू, ठीक है। तो चलो अब देखते हैं, आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अगला टॉपिक है बबुआ भ्रूण पोष तथा भ्रूण कोष में अंतर। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और कभी कभी पूछता है कि भ्रूण कोष से आप क्या समझते हो, तब पढ़े रहेंगे तभी तो ना लिख पाएंगे, तो पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है बाबू, ठीक है। आगे देखो आईवीएफ तकनीक, आईवीएफ तकनीक क्या होता है, इसको भी आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और देखिए जनसंख्या विस्फोट और परिवार नियोजन। जनसंख्या विस्फोट क्या होता है, इसको आपको पढ़ लेना है। जब जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ती रहे, मात्रा से ज़्यादा बढ़ जाए, तो उसी को कहते हैं जनसंख्या विस्फोट। और इसको रोकने का जो उपाय होता है वो परिवार नियोजन, इसको भी आपको पढ़ लेना है, यानी एक लिमिटेड परिवार हो, बात समझ रहे हैं। अब देखिए आगे चलते हैं, जीन प्रारूप तथा दृश्य प्रारूप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको पढ़ लेना है, जीन प्रारूप एवं दृश्य प्रारूप, ठीक है। और देखिए आगे चलते हैं क्रॉसिंग। क्रॉसिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें जो मटर के दाने होते हैं उस पर क्रॉस कराया जाता है। देखिए यक्स यक्स और होता है वाई वाई, ठीक है। जब ये यक्स और यक्स वाई होता है, ठीक है, जब यक्स यक्स रहेगा तो लड़का रहेगा और यक्स वाई लड़की रहेगी। तो जब इसके गुणसूत्र को एक स्ट्रक्चर है उसको समझाएंगे तो बहुत ही सिंपल होता है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है, ठीक है। तो इसको बाद में हम समझा देंगे। आगे देखिए अपूर्ण प्रभाविता क्या होती है, इसको भी आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपूर्ण प्रभाविता, ठीक है। अगला टॉपिक है दोस्तों मंगोली जड़ता, ठीक है। मंगोली जड़ता क्या है, इसको आपको पढ़ लेना है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। और उससे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक अब आता है लिंग निर्धारण। कभी मधुमक्खियों में लिंग निर्धारण पड़ता है, कभी पक्षियों में, कभी मनुष्यों में, तो तीनों में आपको पढ़ लेना है। इसमें 3 से 5 नंबर आपके फिक्स रहने वाले हैं लिंग निर्धारण में। और लिंग संलग्न गुण, इसको भी आपको पढ़ लेना है। और सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक भैया मेंडल का नियम ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो एक आप पढ़ लियो, बात समझ रहे हो। चलो आगे देखते हैं अब कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो हमको पढ़कर 2025 के बोर्ड एग्जाम में जाना है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो बाबू, ठीक है, ताकि पीडीएफ की ज़रूरत ना पड़े, बार बार कमेंट ना करना पड़े कि सब पीडीएफ कहाँ मिलेगा, पीडीएफ कहाँ मिलेगा। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है दोस्तों आनुवंशिक कूट, ठीक है, इसको आपको पढ़ लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आनुवंशिक कोड, इससे 2 से 3 नंबर में हर साल ये सारे प्रश्न आते हैं। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डीएनए का वाटसन एवं क्रिक मॉडल सचित्र वर्णन करना होगा, 5 नंबर वाला बाबू इसके लिए मिलेगा। बात क्या समझ में आ रही ना। और देखिए डीएनए अंगुली छापी यानी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, ये भी बबुआ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो पढ़ लियो नहीं तो पछताओगे, ठीक है। डीएनए अंगुली छापी या फिर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। और देखो अब आ गया भैया अल्कोहल, ठीक है, अल्कोहल यानी शराब जिसको कहते हैं, और ड्रग नशीले पदार्थ, इन सब के बारे में पढ़ लेना है। 2-2 नंबर में पूछे जाते हैं बेचारे और बहुत ही आसान होते हैं, ठीक है। और देखो जन्मजात एवं उपार्जित रोग, इसको आपको पढ़ लेना है। जन्मजात यानी जन्म से जो रोग होते हैं और उपार्जित रोग यानी जन्म से बाद जो रोग होते हैं, ठीक है। और देखिए उसके बाद आपको पढ़ लेना है डेंगू के बारे में कि डेंगू क्या होता है। डेंगू एक बुखार होता है, मलेरिया भी एक बुखार होता है, टीबी आपको पढ़ लेना बहुत ही भयानक बीमारी है, और सबसे ज़्यादा भयानक बीमारी कैंसर। तो इन सब के बारे में आपको पढ़ लेना है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और पढ़ने में भी इनको थोड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक लगते हैं सब। कैंसर, टीबी हो गया, मलेरिया, डेंगू, ये सब थोड़ा इंटरेस्टिंग लगते हैं, बात समझ रहे हैं। और देखो अगला टॉपिक है बबुआ जैव उर्वरक और बायोगैस। जैव उर्वरक को आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। जैव उर्वरक मतलब खाद, जो किसान अपनी फसलों में खाद डालता है उसी को क्या कहते हैं, जैव उर्वरक। और बायोगैस, पहले बायोगैस से खादें बनाई जाती थी, यानी गोबर की जो खाद होती थी वो बहुत ही उर्वरक होती थी। आजकल तो अंग्रेजी खाद सब आने लगी, ठीक है। और देखिए आनुवंशिकी अभियांत्रिकी, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर साल आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। और पीसीआर प्रणाली, very very most important topic, PCR प्रणाली। और देखो अब आ गया आसान आसान टॉपिक, एंजाइम क्या होता है, इसके प्रकार को पढ़ लेना है, विटामिन को पढ़ लेना है और विटामिन के प्रकार को देख लेना है, और प्लाज्मिड वेक्टर, इसको भी आपको पढ़ लेना है। बहुत ही आसान होते हैं और बहुत ही सिंपल होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अगला टॉपिक है दोस्तों कृषि क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी, ठीक है। कृषि क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी की क्या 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 भूमिका है, इसको आपको पढ़ लेना है, यानी कृषि क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का क्या मतलब है, ठीक है। और देखिए बीटी फसलें आपको पढ़ लेना है और बीटी कपास पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। और देखिए पुनर्योगज डीएनए, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या, पुनर्योगज डीएनए। और देखो सहोपकारिता, ये क्या है, इसको भी आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और सहजीविता, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक अब आते हैं red data book, very very most important topic. और स्टैनले मिलर का प्रयोग 5 नंबर में आपसे पूछा जा सकता है, स्टैनले मिलर का प्रयोग, तो इसको खूब अच्छे तरीके से आपको पढ़कर जाना है। और देखिए जैव विविधता, जैव विविधता क्या है, इसको आपको पढ़ लेना है, very very most important topic है जैव विविधता। और देखिए अनुलेखन, अनुलेखन क्या है इसको आपको पढ़ लेना है। और बिग बैंग परिकल्पना ये भी आपको पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखो जीन विनिमय, जीन विनिमय क्या है, very very most important topic. तो इन सब को जितने भी टॉपिक आज की इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ, इन सब में से एक भी टॉपिक आपको नहीं छोड़ना है। और देखिए यौनारंभ, यानी यौनारंभ क्या है इसको आपको पढ़ लेना है। और सहलग्नता, आज की इस वीडियो में इतने टॉपिक जो मैं आपको बताया हूँ, बस इतने टॉपिक आप 2025 के बोर्ड एग्ज़ाम में पढ़कर जाइए। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि 90% से ऊपर आपका आने वाला है। पूरी बुक छपवाने से क्या फ़ायदा जब वो ससुरा दिमाग में ही नहीं घुसेगा। तो आपको उतना पढ़ना है, उतने टॉपिक को टारगेट करना है जितने टॉपिक के आप मास्टर बन जाओ। कहने का मतलब ये है सिर्फ आप 10 टॉपिक तैयार करो, लेकिन 10 टॉपिक में बाबू ना कुछ भी पूछ लिया जाए तो आप उसका आंसर तुरंत दे ले जाओ। इस तरीके से जिस दिन आप पढ़ाई करने लगे ना, कोई भी एग्जामिनर आपको फेल नहीं कर पाएगा। तो आज की इस वीडियो में जितने भी टॉपिक बताएं इन सबको तैयार करके जाना। 2025 में Biology के पेपर में आपका 90% से ऊपर आएगा। इसलिए आज की इस वीडियो में बाबू बस इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।